Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको कार्तिक शुक्ल पक्ष की प्रबोधिनी देवोत्थान एकादशी की कथा सुनाने जा रही हूँ। इसे देवउठनी एकादशी भी कहते हैं। ब्रह्मा जी बोले कि हे मुनि श्रेष्ठ, अब आप पापों को नष्ट करने वाली तथा पुण्य और मुक्ति को देने वाली प्रबोधिनी एकादशी का महात्म्य सुनाइए। भागीरथ गंगा तथा तीर्थ नदी, समुद्र आदि तभी तक फल देते हैं जब तक प्रबोधिनी एकादशी नहीं आती। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की प्रबोधिनी एकादशी के व्रत का फल एक सहस्त्र अश्वमेघ तथा सौ राजसूय यज्ञ के फल के बराबर होता है। नारद जी बोले कि हे पिताजी, संध्या को भोजन करने से, रात्रि में भोजन करने तथा पूरे दिन उपवास करने में क्या क्या फल मिलता है, उसे आप समझाइए। ब्रह्मा जी बोले कि हे नारद, संध्या को भोजन करने से एक जन्म का, रात्रि में भोजन करने से दो जन्म तथा पूरे दिन उपवास करने से सात जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं। प्रबोधिनी एकादशी के व्रत के प्रभाव से सुमेरु पर्वत के समान कठिन पाप क्षण मात्र में ही नष्ट हो जाते हैं। अनेकों पूर्व जन्म में किए हुए बुरे कर्मों को यह प्रबोधिनी एकादशी का व्रत क्षण भर में नष्ट कर देता है। जो मनुष्य अपने स्वभाव अनुसार इस प्रबोधिनी एकादशी का विधि पूर्वक व्रत करते हैं, उन्हें पूरा फल प्राप्त होता है। हे मुनीश्वर, जो मनुष्य श्रद्धा पूर्वक थोड़ा भी पुण्य करते हैं, उनका यह पुण्य पर्वत के समान अटल हो जाता है। जो मनुष्य हृदय के अंदर ही ऐसा ध्यान करते हैं कि प्रबोधिनी एकादशी का व्रत करूंगा, उसको सौ जन्मों के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य प्रबोधिनी एकादशी के दिन रात्रि को जागरण करते हैं तथा बीती हुई तथा आने वाली दस हजार पीढ़ियां विष्णु लोक में जाकर बसती है और नरक में अनेक दुखों को भोगते हुए पितृ विष्णु लोक में जाकर सुख प्राप्त करते हैं। ब्रह्म हत्या आदि के समान पाप भी प्रबोधिनी एकादशी का व्रत करने से धूल जाते हैं। एकादशी के दिन रात्रि को जागरण करने का फल अश्वमेघ यज्ञ के फल के समान होता है। समर्थ तीर्थों में जाने तथा गो, स्वर्ण, भूमि आदि के दान का फल कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की प्रबोधिनी एकादशी के रात्रि जागरण के फल के बराबर होता है। इस संसार में जितने भी तीर्थ हैं तथा जितने भी तीर्थों की आशा की जा सकती है, वे सब प्रबोधिनी एकादशी का व्रत करने के फल के बराबर हैं। जो मनुष्य इस एकादशी के व्रत को करता है वह योगी, तपस्वी, इंद्रियों को जीतने वाला होता है, क्योंकि यह एकादशी भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। इसके व्रत के प्रभाव से कायिक, वाचिक और मानसिक पाप नष्ट हो जाते हैं। इस एकादशी के दिन जो भगवान की प्राप्ति के लिए दान, तप, होम, यज्ञ आदि करते हैं, उन्हें अक्षय पुण्य प्राप्त मिलता है। प्रबोधिनी एकादशी के दिन भगवान की पूजा करने से बाल, यौवन, वृद्धावस्था के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। इस एकादशी की रात्रि को जागरण करने का फल चंद्र सूर्य ग्रहण के समान स्नान करने के फल के सहस्त्र गुणा अधिक होता है। मनुष्य जन्म से लेकर जो पुण्य प्रबोधिनी एकादशी के व्रत के पुण्य के समान व्यर्थ है। इसीलिए हे नारद जी, तुमको भी विधि पूर्वक विष्णु भगवान की पूजा करनी चाहिए। जो मनुष्य कार्तिक मास में धर्म परायण होकर अन्य व्यक्तियों का अन्न नहीं खाते, उन्हें चंद्रायन व्रत का फल मिलता है। कार्तिक मास में भगवान दान आदि से इतने प्रसन्न नहीं होते जितने की शास्त्रों की कथा सुनने से प्रसन्न होते हैं। कार्तिक मास में जो मनुष्य भगवान की कथा को थोड़ा बहुत पढ़ते या सुनते हैं, उन्हें सौ सौ गो के दान का फल मिलता है। जो मनुष्य अपने कल्याण के लिए विष्णु भगवान की कथा सुनते हैं, उन्हें सौ गो के दान का फल मिलता है। मनुष्य अपने कल्याण के लिए विष्णु भगवान की कथा सुनते हैं, वे अपने कुटुंब का उद्धार करके एक सहस्त्र गोदान का फल पाते हैं। जो मनुष्य प्रबोधिनी एकादशी के दिन विष्णु की कथा सुनते हैं, उन्हें सातों दीप के दान का फल मिलता है। जो विष्णु की भक्ति पूर्वक कथा सुनते हैं, कथा बांचने वाले ब्राह्मण की यथाशक्ति पूजा करते हैं तथा संतुष्ट करते हैं, उसे उत्तम लोक को जाते हैं। इस पर नारद जी बोले, हे ब्रह्मा जी, अब आप एकादशी के व्रत का विधान बताइए। कैसा व्रत करने से कौन सा पुण्य मिलता है, ये भी हमें समझाइए। ब्रह्मा जी बोले कि हे नारद जी, इस एकादशी के दिन मनुष्य को ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए। नदी, तालाब, कुआं, बावड़ी आदि में स्नान करके व्रत का नियम ग्रहण करना चाहिए। उस समय भगवान से विनय करनी चाहिए कि हे भगवान, आज मैं निराहार रहूंगा और दूसरे दिन ही भोजन करूंगा, इसलिए आप मेरी रक्षा करें। इस प्रकार विनय करके भगवान की पूजा करनी चाहिए। उसे रात्रि को भगवान के समीप गीत, नृत्य, बाजे, कथा आदि से समय व्यतीत करना चाहिए। प्रबोधिनी एकादशी के दिन कृपणता को त्याग कर बहुत से पुष्प, फल, अगरबत्ती, धूप आदि से भगवान की आराधना करनी चाहिए। शंख के जल से भगवान को अर्घ्य देना चाहिए। इसका समर तीर्थ दान आदि से करोड़ गुना फल प्राप्त होता है। जो मनुष्य पुष्प से भगवान की पूजा करते हैं, उनके सामने इंद्र भी हाथ जोड़ता है। कार्तिक मास में जो बिल पत्र से भगवान की पूजा करते हैं, उन्हें अंत में मुक्ति प्राप्त होती है और वैकुंठ को प्राप्त होते हैं। कार्तिक मास में जो मनुष्य तुलसी जी से भगवान की पूजा करते हैं, उसके दस हजार जन्म के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य इस मास में श्री तुलसी जी के दर्शन करते हैं, छूते हैं या ध्यान करते हैं, रोपण करते हैं, सेवा करते हैं, वे सात हजार कोटि युक्त भगवान के घर में रहते हैं। समस्त मनोकामनाओं को पूरा करने वाले भगवान कदम पुष्प को देखकर अत्यंत प्रसन्न होते हैं। यदि उनके कदम के पुष्प से पूजा की जाए तो यमराज के दुखों को नहीं सहन करना पड़ता। जो गुलाब के पुष्प से भगवान की पूजा करते हैं, उन्हें मुक्ति मिलती है। जो मनुष्य बकुल और अशोक के फूलों से भगवान की पूजा करते हैं, अत्यंत काल तक शोक से रहित रहते हैं। जो मनुष्य विष्णु भगवान की पूजा सफेद और लाल कनेर के फूलों से करते हैं, उन्हें भगवान अत्यंत प्रसन्न करते हैं। जो मनुष्य विष्णु भगवान के दुर्वा दल से पूजा करते हैं, वे पूजा के फल से सौ गुना फल अधिक प्राप्त करते हैं। जो भगवान को सभी पत्र से पूजा करते हैं, वे या भयानक यमराज के मार्ग को सफलता से पार कर लेते हैं। जो मनुष्य चंपक पुष्प से भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, वे आवागमन के चक्र से छूट जाते हैं। जो मनुष्य स्वर्ण का बना हुआ केतकी पुष्प भगवान पर चढ़ाते हैं, उनके करोड़ों जन्म के पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य भगवान को पीले और रक्त वर्ण कमल से सुगंधित फूलों से पूजा करते हैं, उन्हें श्वेत दीप में स्नान मिलता है। इस प्रकार रात्रि में भगवान की पूजा करके प्रातः काल शुद्ध जल की नदी में स्नान करना चाहिए। स्नान करने के पश्चात भगवान की पूजा करनी चाहिए। इसके बाद इस व्रत की समाप्ति पर ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। दक्षिणा देकर मीठे वाक्य बोलने चाहिए। इसके उपरांत भोजन, गो दक्षिणा से गुरु की पूजा करनी चाहिए। ब्राह्मणों को बहुत सी दक्षिणा देकर इस नियम को छोड़ना चाहिए। ब्राह्मणों को यथाशक्ति दक्षिणा देनी चाहिए। जिस ब्राह्मण को रात्रि में भोजन करावे उसे स्वर्ण सहित बैल दान देना चाहिए। जो मनुष्य यात्रा स्नान करते हैं उन्हें दही शहद का दान करना चाहिए। जो मनुष्य फल की आशा करते हैं उन्हें फल का दान करना चाहिए। तेल की जगह घी और घी की जगह दूध और, और अन्न में चावल दान करना चाहिए। जो मनुष्य इस व्रत में भूमि शयन करते हैं उन्हें समस्त वस्तुओं सहित शैया दान करनी चाहिए। जो मौन धारण करते हैं उन्हें स्वर्ण सहित तिल दान करना चाहिए। जो मनुष्य बालों को धारण करते हैं उन्हें दर्पण दान करना चाहिए। जो मनुष्य कार्तिक मास में उपना धारण नहीं करते उन्हें उपना दान करना चाहिए। जो इस मास में नमक त्यागते हैं उन्हें शक्कर दान करनी चाहिए। जो मनुष्य नित्य प्रति देव मंदिरों में दीप जलाते हैं उन्हें स्वर्ण और तांबे के दीपक को घी तथा बत्ती सहित दान करना चाहिए। जो मनुष्य चातुर्य मास व्रत में किसी वस्तु का त्याग करते हैं उसे उस दिन से पुनः ग्रहण कर लेना चाहिए। जो मनुष्य Prabodhini Ekadashi के दिन विधि पूर्वक व्रत करते हैं उन्हें अत्यंत सुख मिलता है और अंत में वे स्वर्ग को प्राप्त होते हैं। जो मनुष्य चातुर्य मास व्रत को बिना किसी विघ्न के पूरा करते हैं उन्हें फिर दोबारा जन्म नहीं मिलता। जिन मनुष्यों का व्रत खंडित हो जाता है वह नरक को जाते हैं। जो मनुष्य इस एकादशी के महात्म्य को सुनता पढ़ता है उसे गोदान का फल मिलता है। कथा का सार ये है कि स्वाध्याय, तपस्या और त्याग की दृष्टि से चातुर्य मास का नियम बेहद ही महत्वपूर्ण है। भगवान श्री विष्णु की भक्ति में लीन होने के लिए समय अत्यंत उत्तम है। गृहस्थ में बंधा व्यक्ति भी चातुर्य मास में भगवान विष्णु की भक्ति का पूरा लाभ उठा सकता है। तो आज मैंने आपको ये कथा सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।